Everyone wants to have a perfect love story, but do perfect love stories really exist? Hey everyone, welcome to Spillbee. तो आज हम बात करेंगे Jennifer Winget के बारे में। So 35-year-old Jennifer Winget has made this amazing career for herself. But do you know कि जेनिफर ने 12 साल की उम्र से काम करना शुरू कर दिया था? This means उन्हें इस इंडस्ट्री में अभी 23 इयर्स हो गए हैं और ये 23 इयर्स के जर्नी में उन्होंने काफ़ी अमेजिंग डिसीजंस लिए हैं। बट एक ऐसा गलत डिसीजन लिया जेनिफर ने जो इन अ वे उस वक्त पे उनके करियर को भारी पड़ने वाला था। तो हुआ क्या कि जेनिफर ने अपने करियर में काफ़ी बड़े बड़े सीरियल्स किए हैं, जैसे कि कसौटी जिंदगी के, सरस्वती चंद्र, देन बेहद। बट एक ऐसा सीरियल था जिन्होंने उनकी लाइफ बदल दी, जो था दिल मिल गए। दिल मिल गए डॉक्टर्स के ऊपर एक सीरियल था एंड मेनली एक रोमांटिक जॉनरे का सीरियल था। ओरिजिनली ये शो 2007 को एयर हुआ था एंड इसके लीड उस टाइम पे थे karan singh grover and Shilpa Anand. But दो साल बाद शिल्पा आनंद ने शो क्विट करने का डिसीजन लिया, जिसके बाद 2009 में जेनिफर ने शो में एज रितिमा एंट्री ले ली। And this was the first time when Jennifer and Karan Singh Grover met. Jennifer तभी कुछ 24 इयर्स की थी एंड करण तभी 27 इयर्स के होंगे। और 2009 में जब जेनिफर से करण मिले तब ही वॉज ऑलरेडी मैरिड। लाइक उनका शादी कुछ महीने पहले ही हुआ था 2008 में विद श्रद्धा निगम, बट वो शादी टिक नहीं पाई एंड 10 महीनों के बाद 2009 के दौरान करण एंड श्रद्धा ने डिवोर्स ले लिया। कहा जाता है कि करण एंड जेनिफर की ऑन स्क्रीन केमिस्ट्री कहीं ना कहीं वो डिवोर्स का एक रीजन थी। एंड जेनिफर के साथ ऑन स्क्रीन रोमांटिक सीन्स करते करते सच में Karan Singh Grover fell in love with her and दोनों फिर ऑफिशियली एक दूसरे को डेट करने लगे। 2010 के साल में जेनिफर एंड करण एक पावर कपल थे। अवार्ड शोज हो या इवेंट्स हो, दोनों एक दूसरे के लिए अपना अफेक्शन भर भर के दिखाते थे। फिर रिलेशनशिप चालू होने के एक साल बाद ही 2010 में दिल मिल गए शो को बंद करने का डिसीजन लिया गया। तब सबको लगा कि शो के बाद जेनिफर एंड करण का भी ब्रेकअप हो जाएगा, बट ऐसा नहीं हुआ। ऑलमोस्ट 3 साल तक दोनों ने एक दूसरे को डेट किया एंड फिर 2012 में शादी करने का डिसीजन इन्होंने ले लिया। ये karan singh grover की दूसरी शादी थी and on the other hand Jennifer was madly in love with him because वो उनका इन वे पहला प्यार था। बट प्रॉब्लम तब शुरू हुआ जब दिल मिल गए शो बंद होने के बाद जेनिफर अपने टेलीविजन करियर में काफ़ी अच्छा कर रही थी। 2013 के साल में इवन जेनिफर को सरस्वती चंद्र में जो उन्होंने रोल निभाया था उसके लिए बेस्ट एक्ट्रेस का अवार्ड भी मिला। तो उस टाइम तक वो टॉप की टेलीविजन एक्ट्रेस बन गई थी। बट वही दूसरी तरफ करण का टेलीविजन करियर दिल मिल गए के बाद कुछ खास नहीं चल रहा था। इस वजह से ही was trying to enter Bollywood and उसी दौरान उन्हें एक फिल्म मिली नेम्ड एज अलोन, जो 2015 में रिलीज होने वाली थी, बट 2014 से उसकी शूटिंग शुरू हो गई थी। एंड इसी दौरान करण मेट bipasha basu. काम के बहाने से दोनों काफी बार साथ में स्पॉट किए गए। फिर अचानक से ये खबर आई कि Karan was cheating on Jennifer and he is dating Bipasha Basu.
ये सब चीज़ों को पहले तो करण ने रूमर्स बताया एंड बोला कि Bipasha is just a co actor, पर इन अ वे जब 2014 में ही जेनिफर एंड करण का डिवोर्स लेने का डिसीजन बाहर आया तब लोगों को ये लगा कि कहीं ना कहीं ये रूमर सच था। और दो साल बाद 2016 में ये रूमर कंफर्म भी हो गया कि Karan was dating Bipasha when he was married to Jennifer, क्योंकि 2016 में ही उन्होंने शादी करने का डिसीजन ले लिया with bipasha basu. So karan singh grover काफी जल्दी मूव ऑन हो गए, बट जो डिवोर्स का फेज था वो जेनिफर के लिए काफी मुश्किल था, क्योंकि उनका रिश्ता ऑलमोस्ट पाँच साल का था। तो आफ्टर डिवोर्स जेनिफर ने एक ब्रेक लेने का डिसीजन लिया television industry से। और 2014 में ही जो एक बड़ा सीरियल वो कर रही थी नेम्ड एज सरस्वती चंद्र, वो भी ऑफ एयर चला गया, जिसके बाद उन्होंने एज लीड एक्टर किसी दूसरे सीरियल में काम करना पसंद नहीं किया। तो लोगों को ये लगने लगा कि जेनिफर डिवोर्स के बाद wants to quit the glamour industry. And ये भी कहा जाता है कि इमोशनली वापस स्टेबल होने के लिए जेनिफर ने ये ब्रेक लिया। So this was very saddening. But the diva made a very strong comeback as Maya in Behad. ये 2016 की बात है। काफी लंबे ब्रेक के बाद जेनिफर फिर से टीवी पे दिखाई देने लगी एंड she looked amazing. उनकी पॉपुलैरिटी पीक पे थी। माया का character was loved by everyone. And ये भी कहा जाता है कि बेहद के दौरान जेनिफर के को एक्टर खुशाल टंडन को जेनिफर काफी पसंद आ गई थी। बट जेनिफर फिर से किसी पे ट्रस्ट करके एक नया रिश्ता शुरू करने के लिए रेडी नहीं थी, जिसकी वजह से खुशाल एंड जेनिफर उन्होंने अपने फीलिंग्स को आगे पुश नहीं किया। 2014 के डिवोर्स के बाद से जेनिफर के लिंक अप रूमर्स हालांकि एक दो रहे हैं, बट मोस्टली जेनिफर ने ये क्लेरिफाई कर दिया है that she is single now and she is busy with her work. Surely उनके पहले रिश्ते में जो उन्हें धोखा मिला था उसके चलते she has changed a bit, she has her guard up and शायद ही फिर से वो किसी पे इतना ज्यादा ट्रस्ट कर पाएगी। जब करण ने जेनिफर को छोड़ा था तब लोगों ने ये कहा था कि बॉलीवुड में और सक्सेसफुल होने के लिए he is marrying bipasha basu. But आज के टाइम पे karan singh grover has return to TV industry and in a way उनकी ex wife Jennifer Winget is far more successful than Karan and Bipasha both. हाँ, we shouldn't compare anyone, but here we are just comparing the numbers in terms of popularity. Jennifer Winget is of course today doing amazing serials, web series and shows. She is a very big name in the industry and 23 years के करियर में she has grown immensely. So that's it for this video. आप इस बारे में क्या सोचते हैं कि जेनिफर एंड करण के रिश्ते के बारे में आपका क्या ओपिनियन है, ये हमें कमेंट सेक्शन में बताइए। और ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक एंड शेयर करें और ऐसे और अपडेट्स के लिए चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करें। Thank you.